सब्सक्राइब बारे में आपको step to step one by one सारी डेटेल कलियर करेंगे तो वीडियो में end तक बने रहें और one by one कलियर point to point आपको वीडियो देखना है और आप अपनी ID कैसे बनाते हैं उसके बारे में मैं आपको step to step कलियर करूँगा तो ADS exchange में आप मातर एक हजार रुपे लगा कर lifetime के लिए जोनिंग ले सकते हैं जो बहुती कम रासी है मातर एक हजार रुपे और इससे आप रोज का 40 इंकम ले सकते हैं और मन्थली 1200 रुपे और yearly आप 14400 रुपे आप इसमें इंकम ले सकते हैं और इसके लिए आपको मातर 10 मिनट का आइड देखना होगा जो आइड कैसे देखा जाता है उसके बारे में भी मैं आपको एक वीडियो बना के आपको जरूर दिखाऊंगा तो व हम clear करेंगे तो अभी हम चलते हैं ADS में आप आईड कैसे बनाते हैं उसके लिए सबसे पहले हम चलेंगे WhatsApp गुरूप में वाट्सप मेंसेज में आपको WhatsApp गुरूप में इस प्रकार का एक मैसेज मिलेगा जिसमें ADS exchange से सम्मदित आपको पूरा one by one प्लान दिया गया जिसमें joining amount 1000 रुपे, रोज का 40 रुपे, परति मां 1200 रुपे और परति वर्ष आपको 14400 रुपे और इसमें डेली लेवल इंकम कैसी है, फैस्ट लेवल पर आपको 4 रुपे डेली मिलेगा और सेकिन से लेके 7 लेवल तक आपको 2-2 रुपे डेली मिलेगा और इसमें डेली team add wave income क्या है, उसके बारे में भी आपको पूरी details दे रखी है और इसी परकार से आपको अलग-अलग rank और reward income कैसी क्या है, और company के terms और condition कैसी क्या है, उसके बारे में भी आपको, और क्या-क्या इसके अंदर rank है, क्या इसके बारे में भी आपको clear कर रखा है तो इस ऐसा आपको message मिलेगा उसमें आपको एक link दिया गया है उसको आपको प्रेस करना है प्रेस करने के बाद में आपके सामने ऐसे इस प्रकार से skin खुलेगी और skin open होने के बाद में आपको इस प्रकार से बिल्कुल आपको स्यों होगा इसमें आपको जिसे entry over full name यहां पर आपका नाम डालना है entry over email email ID में आपको एक विशेज दिहान रखना है इसमें email ID में only small letter का ही email में आपको कभी भी capital axor का use नहीं करना चाहिए only small letter में ही use करें और उसके बाद में आता है entry over phone आपके जो contact number है 10 digit में वह हैं इसमें डालने हैं और फिर आता है sponsor ID यह sponsor ID है यह मेरी खुद की ID है sponsor ID और फिर आता है password password में आपको 88 digit में ही आपको नमर डालना है जैसे 1, 2, 3, 4, 5 88 तक और यह आप जैसे भी आप चाहते हैं 2418 जैसे भी डाल सकते हैं 90 जीरो उपर नेचे भी आप only 8 digit में ही इसको डाले और correct account को phrase कर दे तो अब भी मैं आपको पूरा detail में आपको बताता हूँ कि कैसे क्या करना है सबसे पहले इसमें enter your full name enter your full name में मैं मेरा ही नाम डाल देता हूँ इंटर और mail id mail id के अंदर आप मैं एक बार पर्मोद 3457 add the rate gmail.com अब भी contact नमर डाल देते हैं जैसे मैं मेरा ही डाल देता हूँ आपके सामने add 432508580 यहाँ पर add digit में आपको password डाल देता हूँ 12345678 continue मैंने डाल दिया आपके सामने तो देखो step to step मैंने आपको लगबग कलियर कर दिया है कि क्या क्या करना है सबसे पहले अपना full name डालना है फिर email id फिर अपने मोबाइल नमबर और add digit में अपने contact नमबर फिर करेक्ट हैं अभी जैसे ही यह आपके सामने योवर यूजर नेम और password और tip इन आते हैं उनका आपको skin suit जरूर लेगे यह अपने पास में अपने पास में save ही रखना है यह मैं clear कर देता हूँ और tip इन किसी के साथ में share ने करें only for यह tip tip इन है जो अपना payment है वह है transfer करने अपने वेड़ो लेने में ही काम आएंगे password और user name या user id है यह id open करने के लिए अपने पास में होने चाहिए तो आप सबी भाईयों से यह request है कि इसका skin suit लेकर जरूर अपने पास में रखें तो वीडियो के मादे में से मैंने लगबग लगबग जानकारी दे दी है कि आपको अपन नमस्कार जे हिंद जे भार्थ